हेलो स्टूडेंट्स, आज हम न्यूरॉन के बारे में पढ़ेंगे। आपने ऑल्दो इसके बारे में टेंथ क्लास में भी पढ़ा होगा, जिसको आप तंत्रिका कोशिका भी बोलते थे। तो न्यूरॉन जो है वो हमारे नर्वस सिस्टम का एक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है। जनरली जब हम किसी सेल की डेफिनेशन लिखते हैं, कोशिका की डेफिनेशन लिखते हैं, तो वहाँ पर हम लिखते हैं it is the structural and functional unit. तो सेम वही चीज यहाँ पर आती है कि नर्वस सिस्टम का जो सबसे स्मॉलेस्ट सेल जो है उसका पार्ट है, जिससे उसका स्ट्रक्चर बनता है या जिसका एक पर्टिकुलर फंक्शन होता है, उसे हम न्यूरॉन बोलते हैं। तो न्यूरॉन एक माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है, मीन्स विदाउट माइक्रोस्कोप आप इसको नहीं देख सकते। ऑल्दो ये हमारी बॉडी का सबसे लार्जेस्ट सेल है जिसकी लंबाई लगभग वन मीटर होती है, बट ये इतना बारीक, इतना थीन होता है कि आप इसको बिना माइक्रोस्कोप के नहीं देख सकते हो। तो इसमें तीन पार्ट्स होते हैं, cell body, dendrites and axon. सबसे पहले हम बात करते हैं सेल बॉडी की। सेल बॉडी में साइटोप्लाज्म होता है और जितने भी सेल ऑर्गेनेलिज होने चाहिए लाइक माइटोकॉन्ड्रिया, ईआर, वो सब इसमें प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा इसके अंदर कुछ ग्रैनुलर बॉडीज, मतलब दाने लाइक, दाने जैसे कुछ चीजें होती है जिन्हें हम नीजल्स ग्रैन्यूल्स बोलते हैं। उसके बाद आती है कि जो सेल बॉडी है, सेल बॉडी में से छोटे-छोटे फाइबर्स निकलते हैं, धागे से निकलते हैं और वो आगे जाके ब्रांचेस बना लेते हैं, उन्हें हम बोलते हैं डेंड्राइट्स। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको इस डायग्राम के थ्रू समझाऊं तो यहाँ पे जो ये बीच वाला हिस्सा है, this is the cell body. इस सेल बॉडी में से इस तरह से हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स निकल रहे हैं जिनके आगे फर्दर ब्रांचिंग हो रही है, इन्हें हम बोलते हैं डेंड्राइट्स। और उसके बाद एक जो ये टेल लाइक लंबा सा स्ट्रक्चर है, दैट इज द एक्सोन। तो ये हमारे न्यूरॉन के बेसिकली थ्री पार्ट्स होते हैं। तो ये जो फाइबर्स हैं जिनको आप डेंड्राइट्स बोलते हो, ये क्या करते हैं, these transmit impulses towards the cell body. ये आगे हमारी बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स के साथ कनेक्टेड होते हैं। तो हमारी बॉडी में जब कुछ भी इम्पल्स आती है, किसी भी तरह की कुछ भी उद्दीपन वो जब ग्रहण करते हैं, तो वो इसी डेंड्राइट के थ्रू वो लेंगे और उस मैसेज को सेल बॉडी तक पहुँचा देंगे। एक्सोन, एक्सोन एक बहुत लंबा फाइबर होता है और इसका भी जो आखिरी किनारा है, जो डिस्टल एंड है, वो ब्रांच है, मतलब उसकी शाखाएँ निकली होती हैं। और अगर आप ध्यान से देखो तो हर एक ब्रांच के एंड वाला हिस्सा आपको थोड़ा सा सूजा हुआ, स्वेलिंग वाला दिखेगा। तो ये जो एंड वाला हिस्सा है जो एक बल्ब की तरह दिखता है, इसे हम बोलते हैं साइनेप्टिक नोब। और इसके अंदर कुछ सिनेप्टिक वेसिकल्स, मतलब सिनेप्टिक वेसिकल्स मीन्स छोटे-छोटी आप कह सकते हो कटोरियाँ सी या गड्ढे से होते हैं और उनके अंदर केमिकल्स भरे होते हैं। उन केमिकल्स को हम बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर।
तो जो एक्सोन है वो क्या करेंगे? डेंड्राइट्स जो है मैसेज को लेकर आए सेल बॉडी के पास। फिर सेल बॉडी से उस मैसेज को एक्सोन कैरी करेगा और एक्सोन जो है उस मैसेज को साइनैप्स पे भेज देगा। साइनैप्स होता है जहाँ पे आपके दो neurons एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। तो ये उस मैसेज को साइनैप्स में भेज देगा या फिर या तो जहाँ पे दो neurons कनेक्टेड है या तो वहाँ भेज देगा या ये उस मैसेज को वहाँ भेजेगा जहाँ पे आपके neurons मसल्स के साथ जुड़े हुए हैं, जिसको आप न्यूरो मस्कुलर जंक्शन भी बोल सकते हो। अब किसी न्यूरॉन में एक्सोन एंड डेंड्राइट कम भी हो सकते हैं, किसी में ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो एक्सोन और डेंड्राइट्स के नंबर के अकॉर्डिंगली हमने neurons को तीन टाइप में डिवाइड कर दिया है। एक होते हैं मल्टीपोलर neurons, एक होते हैं बाईपोलर neurons और एक होते हैं यूनिपोलर neurons. मल्टीपोलर neurons वो होते हैं जिनका एक्सोन तो एक है, लेकिन डेंड्राइट्स दो या दो से ज़्यादा हो सकते हैं, जो जनरली हमारे सेरिब्रल कॉर्टेक्स यानी कि सेरिब्रम की बाहर की साइड पाए जाते हैं। बाईपोलर बाई का मतलब होता है दो तो इसमें एक्सोन तो एक रहेगा और एक ही डेंड्राइट रहेगा। तो ये हमारे जनरली आई के रेटिना में पाया जाता है। और यूनिपोलर का मतलब होता है यूनी मीन्स वन। यहाँ पे जो सेल बॉडी है उसमें सिर्फ़ एक एक्सोन होगा, उसमें डेंड्राइट्स वाला हिस्सा नहीं होगा। तो मैं इस चीज को फिर से रिपीट करूँगी कि हमने एक्सोन और डेंड्राइट की संख्या के हिसाब से जो neurons हैं उनको तीन कैटेगरीज में बांट दिया है, मल्टीपोलर, बाईपोलर, यूनिपोलर। मल्टी का मतलब होता है बहुत सारे, तो चाहे आपका कोई भी न्यूरॉन है, एक्सोन तो सब में एक ही रहेंगे, लेकिन डेंड्राइट्स की जो संख्या है वो बदल सकती है। मल्टीपोलर में एक्सोन एक ही है, लेकिन डेंड्राइट्स आपके दो या दो से ज्यादा हो सकते हैं। इसका एग्जाम्पल है सेरेब्रल कॉर्टेक्स। बाईपोलर का मतलब होता है जहाँ पे एक्सोन भी एक ही हो, डेंड्राइट भी एक ही हो, for example retina of eye. और यूनिपोलर का मतलब होता है जहाँ पे डेंड्राइट्स तो है ही नहीं, सिर्फ एक्सोन है। और ये जनरली जब एम्ब्रियोनिक स्टेज यानी कि जब तक कोई बच्चा भ्रूण है, जब तक वो अपनी माता के गर्भ में है, तब तक उसके जो सेल्स है वो यूनिपोलर होते हैं। अब ये जो एक्सोन है, जो हमने टेल लाइक स्ट्रक्चर बताया था, ये एक्सोन भी दो तरह के होते हैं, माइलिनेटेड एंड नॉन माइलिनेटेड। जो माइलिनेटेड नर्व फाइबर्स होते हैं उनके बाहर श्वान सेल्स की एक कवरिंग होती है जो उनके आसपास एक माइलिन शीथ बना देती है, मतलब कवर बना देती है। और जहाँ पर आपकी दो माइलिन शीथ एक दूसरे से जुड़ती हैं वहाँ पे जो गैप होता है उस गैप को हम बोलते हैं node of Ranvier. For example आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो ये डायग्राम दिखाया हुआ है ये हमें माइलिनेटेड एक्सोन का दिखाया हुआ है। तो यहाँ पर ये सारा जो है एक्सोन है जो टेल लाइक स्ट्रक्चर है।
तो इसके ऊपर एक कवरिंग चढ़ी हुई है, उस कवरिंग को हम क्या बोल सकते हैं? माइलिनेटेड नर्व फाइबर्स और उसके ऊपर श्वैन सेल्स जो है वो भी उसको कवर करके रखते हैं। मतलब श्वैन सेल्स ने इसके आसपास एक माइलिन शीथ बना दी। तो ये जो आपको बाहर की तरफ़ दिख रही है, ये माइलिन शीथ है और जहाँ पर आपके दो माइलिन शीथ जुड़ जाती हैं, उस गैप को हम बोलते हैं नोड ऑफ़ रेनवियर। तो ये जो माइलिनेटेड नर्व फाइबर्स है, ये स्पाइनल और क्रेनियल नर्व्स में पाए जाते हैं। इसके अलावा कुछ एक्सोन्स ऐसे होते हैं जो अनमाइलिनेटेड होते हैं मतलब उनमें माइलिन शीथ नहीं होती और उसमें भी श्वैन सेल्स तो पाए जाएँगे, लेकिन माइलिन शीथ नहीं होगी और वो ज़्यादातर ऑटोनोमस और सोमैटिक नर्वस सिस्टम में पाए जाते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो, जो जो चीज़ें हमने डिस्कस की वो सारी डायग्राम में दिखाई हुई हैं। जो ये वाला पार्ट है this is the cell body इसमें सारा आसपास साइटोप्लाज्म होगा ऑर्गेनेलिज होंगे, बीच में न्यूक्लियस होगा और कुछ इसमें ग्रैन्यूल्स मतलब दाने जैसे स्ट्रक्चर होंगे जिन्हें हम नीजल्स ग्रैन्यूल्स भी बोलते हैं। इसमें से इस तरह से ब्रांचेज निकलती जाएँगी हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स की, इन्हें हम बोलते हैं डेंड्राइट्स। डेंड्राइट्स का काम होता है अलग अलग ऑर्गन से मैसेज कनेक्ट करके उस मैसेज को नर्व सेल के पास लेकर आना। फिर उसके बाद इसमें एक ट्यूब लॉन्ग सा टेल लाइक पार्ट होता है जिसे हम बोलते हैं एक्सोन। वो एक्सोन क्या करेगा, जो मैसेज डेंड्राइट्स लेकर आए हैं वो उस मैसेज को आगे भेजेगा, या तो वो उस मैसेज को भेजेगा साइनेप्स में, यानी कि जहाँ पे आपके दो neurons जुड़ते हैं, या वो उस मैसेज को भेजेगा न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे, जहाँ पे आपके नर्व्स और मसल्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। अब ये जो एक्सोन है इसके ऊपर कई बार एक शीथ यानी कि एक कवरिंग होती है जिसे आप माइलिनेटेड कवरिंग भी बोल सकते हो, और उसके ऊपर श्वैन सेल्स है जो उसको कवर करते हैं। तो जब श्वैन सेल्स आके उसको कवर कर लेते हैं और एक कवरिंग बन जाती है तो that is known as myelin sheath. तो जो माइलिनेटेड एक्सोन्स हैं उनमें माइलिन शीथ होती है, जो नॉन माइलिनेटेड एक्सोन है उनमें माइलिन शीथ नहीं होती है। और दो एडजेसेंट माइलिन शीथ के बीच में जो खाली गैप है उसे हम बोलते हैं नोड ऑफ़ रेनवियर। और जनरली जो नॉन माइलिनेटेड आपकी शीथ है वो आपके ऑटोनोमस और सोमैटिक नर्वस सिस्टम में पाई जाती है। तो किस तरीके से ये neurons मैसेज लेते हैं, उसे ट्रांसमिट करते हैं, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।